Hello everyone, welcome to India's largest learning platform, that is Unacademy. तो आइए आगे बढ़ते हैं आज के लेक्चर के लिए। उससे पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं अपना कर दूं। मेरा नाम Anurag Sharma है। Having more than eight years of experience in the field of U P S C and state P S Cs. My subjects are geography, polity and economy. और ये सब्जेक्ट्स मैं आपको प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल तीनों लेवल पर पढ़ाता हूँ। बेसिकली geography मैं ऑप्शनल लेवल पर भी पढ़ाता हूँ। Four areas, prelims, mains, optional. I have completed my graduation from M R S C, Devi Ahilya Vishwavidyalaya Indore, and my Master of Social Work from M P B U Bhopal. चलिए, तो ये जो लिंक है अपने Telegram Channel की, है ना, इसको आप लोग नोट करिए प्लीज़। और ये लिंक पर पूरा कंटेंट सपोर्ट रहेगा, ठीक। Full content support will be available on this link and this is my Unacademy profile. तो इसको भी आप ज्वाइन जाके फॉलो करिए, ताकि मैं जो भी अपडेट यहाँ पे करूँ किसी भी क्लास का, स्पेशल क्लास का या क्लासेस का, तो वो आपको मिल सके, ठीक है। तो ये दोनों लिंक बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एज एन एजुकेटर मेरे बीच और आपके बीच में कॉन्टैक्ट और कम्युनिकेशन रहना बहुत आवश्यक है। और ये दो वाइटल लिंक्स हैं जिनसे अपन कम्युनिकेट कर सकते हैं। और आपके कोई भी डाउट्स हो, कोई भी सपोर्ट आप मुझसे चाहते हो, तो आप बिल्कुल मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरे Telegram Channel के थ्रू, ठीक। बिल्कुल मैं आपको जवाब दूंगा, उसका थोड़ा समय लग सकता है माइट बी, पर I will definitely answer your call, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अनअकैडमी पे आपको क्या क्या मिलता है? पहला मिलता है डेली लाइव क्लासेस और रिकॉर्डेड भी। बिल्कुल अगर आपकी लाइव क्लास छूट गई तो आप रिकॉर्डेड क्लास देख सकते हैं, ठीक है। तो आ, कहीं कहीं पर भी और कहीं भी आप ये क्लास अटेंड कर सकते हैं, नो इश्यूज एट ऑल। फिर आते हैं स्ट्रक्चर्ड कोर्स आपको मिलते हैं यहाँ पर। तो आपके सिलेबस के हिसाब से सिलेक्शन को ध्यान में रखते हुए स्ट्रक्चर्ड कोर्स बनाए हैं। ऐसा नहीं है कि अपन जो भी सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं उसमें जितनी भी चीज़ें हैं सब पढ़ा रहे हैं, है ना। तो बहुत सारी फालतू की चीज़ें जो है जो आपके करिकुलम या सिलेबस में नहीं है या उनके हिसाब से नहीं है, उनको अपन हटा दे रहे हैं, ठीक है। बाद में अपन पढ़ेंगे कभी जीवन में, पहले सिलेक्शन लेना अपना फोकस है, ठीक। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ भैया, live test for self evaluation. और यहाँ पर जो टेस्ट मिलते हैं वो बहुत बड़े लेवल पर होते हैं, ठीक है ना, ह्यूज लेवल पर लाखों स्टूडेंट देते हैं। तो बिल्कुल एक बहुत बड़े लेवल पर आप सेल्फ इवेल्युएशन अपना कर सकते हैं। ये बहुत वाइटल है आपके एग्जाम के लिए, ध्यान रखिएगा। अगर आप प्रिपरेशन अच्छी कर रहे हैं और टेस्ट नहीं ले रहे हैं तो आपके चांसेस ऑफ सिलेक्शन कम हो जाते हैं ऑटोमेटिकली, क्योंकि इन टेस्ट के माध्यम से मालूम चलता है कि आप गलती कहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है। फिर आता है कि ये सारा जो आपको अवेलेबल है content plus live classes plus course plus scheduling plus mentors help, ये सारा है Unlimited Access, ठीक, कोई लिमिट नहीं है इसमें, ठीक है। तो आप अनलिमिटेडली इसको एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इन सबको इन सबको प्राप्त करने के लिए, इन सारी फैसिलिटीज को आपको केवल क्या करना है, अनअकैडमी की ऐप डाउनलोड करना है और अपने फेवरेट कोर्स को सब्सक्राइब करना है, ठीक। उसके लिए आप गूगल प्ले से या एप्पल स्टोर से, जो भी आप यूज़ करते हो, अगर आप Android फ़ोन यूज़ करते हैं तो गूगल प्ले और एप्पल यूज़ करते हैं तो एप्पल स्टोर से, ऐप स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और डाउनलोड करने के बाद अपना फेवरेट कोर्स को चुनें और सब्सक्राइब करें, ठीक है। फिर अपन देखते हैं आगे। जैसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे जो आपको मिलेगा वो है नेशनल लेवल की सारी बड़ी फैकल्टीज का कंटेंट आपको मिलेगा, है ना, आप उनके लेक्चर्स देख सकते हैं, ठीक, और साथ ही साथ उनसे किसी भी प्रकार की मदद आप ले सकते हैं, ठीक। नेशनल लेवल की फैकल्टीज हैं, आप समझिए बात को, बहुत बढ़िया बढ़िया फैकल्टीज हैं जिनका बहुत लंबे समय का एक्सपोजर है इस एग्जाम और बहुत सारे एग्जाम्स पर, ठीक है। तो हर अपने अपने एग्जाम्स के या अपने अपने कोर्स के जो एक्सपर्ट है वो यहाँ पढ़ाते हैं, ठीक। तो बिल्कुल ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है आपको। फर्दर कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस कवरेज है आपके एग्जाम के हिसाब से, जिस भी एग्जाम को आप फोकस कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर अपन upsc cse को फोकस कर रहे हैं और आ, मतलब बेसिकली सिविल सर्विसेज को फोकस कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए स्टेट लेवल का जो एग्जाम होता है और नेशनल लेवल का एग्जाम होता है उसका लगभग लगभग सिलेबस जो है वो सेम है, पर अप्रोच थोड़ा सा डिफरेंट है दोनों एग्जाम्स का, ठीक है। यूपीएससी में क्या है, वो अंडरस्टैंडिंग पे बेस्ड क्वेश्चन पूछता है, फैक्चुअल कम पूछता है। स्टेट पीएससी में उसी सिलेबस से थोड़ा सा फैक्चुअल पूछता है, अंडरस्टैंडिंग भी पूछता है, ऐसा नहीं है, पर फैक्चुअल भी पूछता है, ठीक है। यूपीएससी भी फैक्चुअल पूछता है ना, मतलब अपन ये नहीं बोल सकते कि यूपीएससी फैक्चुअल नहीं पूछता है, ठीक। मैं आपको बताऊंगा आगे कि भाई किस प्रकार से यूपीएससी डिमांड करता है स्टूडेंट से कि वो फैक्ट्स भी याद करे। ऐसा नहीं है भाई अपने एक मिथ एक मिथ चला आ रहा है कि यूपीएससी मतलब all about concept and knowledge and not not about facts, ऐसा नहीं है। क्योंकि फैक्ट्स का फैक्ट्स की हमेशा आपको जरूरत पड़ती है। जो भी आप स्टेटमेंट देते हैं या जो भी आप सेंटेंस लिख रहे हैं उस सेंटेंस में वजन लाने के लिए, उस आपकी स्टेटमेंट में वजन लाने के लिए आपको फैक्ट्स की आवश्यकता पड़ती है, ध्यान रखिएगा। तो फैक्ट्स डायरेक्टली आपको यूपीएससी में यूज नहीं आएंगे, पर हाँ जो भी आप आंसर लिख रहे हैं उसमें वजन लाने के लिए आपको फैक्ट्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो फैक्ट्स अपन यहाँ भी पढ़ेंगे थोड़े बहुत, ठीक है। चलिए, तो कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज है आपके सिलेबस का आपके एग्जाम के हिसाब से। फर्दर जो बेसिकली कोर्स चलते हैं अनअकैडमी पर, वो दो कोर्स है, एक प्लस कोर्स है, एक आइकॉनिक कोर्स है ना। फैसिलिटीज का डिफरेंस है भाई, प्लस कोर्स थोड़ा सा क्या हो गया, एक, एक स्टैंडर्ड हो गया, और आइकॉनिक थोड़ा सा प्रीमियम हो गया मोर, ठीक है। इसमें आपकी फैसिलिटीज बढ़ जाती है, ठीक। तो लाइव क्लास जैसे आपको मिलेगी प्लस कोर्स में और आइकॉनिक दोनों में मिलेगी। Test series plus course iconic दोनों में मिलेगी। अनलिमिटेड प्रैक्टिस प्लस आइकॉनिक दोनों में मिलेगी। शेड्यूल्ड स्ट्रक्चर्ड और कोर्स जो है वो आपको प्लस और आइकॉनिक दोनों में मिलेगा, ठीक है। साथ ही साथ अब आइकॉनिक कोर्स की बात करें तो आपको पर्सनल कोच बढ़ जाते हैं, जाहिर सी बात है। यहाँ पर आपको एक पर्सनल एजुकेटर अपॉइंट रहेंगे, है ना, आप उनसे पर्सनल लेवल पर चैट कर सकते हैं, पर्सनल लेवल पर बात कर सकते हैं, पर्सनल लेवल पर प्रॉब्लम सॉल्विंग कर सकते हैं और पर्सनलाइज फीडबैक ले सकते हैं, ठीक है। तो स्टडी प्लानर भी मिलेगा साथ साथ, और daily mains question answer practice, ये बढ़िया है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि क्वेश्चन आंसर मेंस की प्रैक्टिस अगर आप नहीं करेंगे तो फाइनल सिलेक्शन में जो है वो दिक्कत आएगी। भाई प्री देखिए, प्री क्या है, प्री केवल एक स्क्रीनिंग टेस्ट है, ठीक। तो हम जो यहाँ पर फोकस करेंगे ना वो एग्जाम पूरा क्वालिफाई करने के हिसाब से करेंगे, ठीक, ना कि केवल प्री या केवल मेंस निकालने के हिसाब से, ठीक। चलिए, और देखिए, हाँ एक इंपॉर्टेंट चीज देखिए, ये कोर्सेज अवेलेबल हैं प्लस कोर्स के अंतर्गत, ठीक है। चूंकि ये यूपीएससी और स्टेट पीएससी की बात कर रहा हूं मैं, तो यहाँ पर थोड़े से लॉन्ग टर्म कोर्स प्रेफर कीजिएगा, ठीक है, अगर आप न्यू हैं। क्योंकि देखिए अगर आप हाँ ऑलरेडी अगर आप पढ़ चुके हैं, एक दो साल पहले से तैयारी कर रहे हैं, है ना, और काफ़ी कुछ आपने पढ़ रखा है, तो आप सिक्स मंथ थ्री मंथ के ऑप्शंस पर जा सकते हैं। पर अगर आप न्यू स्टूडेंट हैं तो आप ट्वेल्व, ट्वेंटी फोर और थर्टी सिक्स मंथ का ही ऑप्शन अवेल करवाएं, ठीक। तो देखिए इसमें अगर आप मेरा कोड यूज करते हैं अनुराग ट्वेंटी सेवन, तो आपको टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। ध्यान रखिए Anurag twenty seven, A N U R A G two seven, ठीक है। तो ये फीस बिना डिस्काउंट के है, ये फीस डिस्काउंट के है, तो ठीक है टेन परसेंट का फर्क है दोनों में, देखिएगा ध्यान से, ठीक। और मेरा कोड याद रखिएगा। अगेन ये आपका आइकनिक कोर्स है, आइकनिक कोर्स में क्या क्या आपको मिलेगा मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक। यहाँ पर भी आप अगर मेरा कोड अप्लाई करेंगे तो आपको जो फीस में है टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, ठीक। पढ़ते हैं, देखिए अब ऑप्शनल तो बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत वाइटल चीज है यूपीएससी में ऑप्शनल एक, ठीक है। तो ऑप्शनल के लिए भी प्रिपरेशन करवाई जाती है और बहुत सारे ऑप्शनल हैं, तो जो भी आपका फेवरेट ऑप्शनल है, ठीक है, आप उसको चूज करें और ऑप्शनल की पढ़ाई चालू करें, क्योंकि ऑप्शनल के बिना फाइनल सिलेक्शन असंभव, ठीक है। तो ये फिर अगेन फीस स्ट्रक्चर है, है ना, ऑप्शनल कोर्स का। और यहाँ पर भी आप ये कोड अप्लाई कर सकते हैं अनुराग ट्वेंटी सेवन, अगर आप टेन परसेंट डिस्काउंट अवेल करना चाहते हैं तो, और ऑब्वियस सी बात है चाहते ही होंगे, ठीक है। तो ठीक है, ये इस इस, इस पेज पर मैं आपको आने वाली जो क्लासेस हैं उनके बारे में बताऊंगा कि कौन कौन सी स्पेशल क्लास और सब्सक्राइब कोर्सेज की क्लासेस हैं, कौन कौन सी फ्री क्लासेस हैं, कौन कौन सी सब्सक्रिप्शन क्लासेस हैं, वो सारी डिटेल्स मैं आपको दूंगा, ठीक है। चलिए, तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं, है ना, वो है हमारा जो सीरीज है उसका लेक्चर थ्री, ठीक, जिसमें हम time and international date line पढ़ेंगे। और इसके पहले वाले जो टॉपिक्स हुए, लेक्चर वन में इंट्रोडक्शन हमने देखा और लेक्चर टू में हमने latitudes एंड longitudes देखा। अब देखिए ये जो lecture two, lecture three, lecture four, ये तीनों लेक्चर्स क्या है, आपस में इंटरकनेक्टेड हैं, ठीक है। latitudes longitudes के बेसिस पर ही हम आगे के कंसेप्ट्स पढ़ेंगे, जैसे time and international date line, ठीक। तो इन दोनों लेक्चर्स में हम time and international date lines पढ़ने वाले हैं और रिलेटेड कंसेप्ट्स पढ़ने वाले हैं। तो ध्यान रखिएगा, जिसने भी पहले वाला लेक्चर नहीं देखा है लेक्चर टू, तो प्लीज उस लेक्चर को पहले प्रेफर करें और उसके बाद फिर लेक्चर थ्री उठाएं, क्योंकि बीच में से अगर आप बैठेंगे, देखिए कनेक्टेड इंटरकनेक्टेड, बीच में से यदि आप उठाएंगे तो थोड़ा सा हो सकता है कि अंडरस्टैंडिंग का लेवल कम रहे, ठीक है। हाँ, अगर आपको पहले से आता है तो ऑब्वियसली आप बिल्कुल you may go for direct lectures, ठीक है। चलिए, तो आज हम पढ़ने वाले हैं time and international date line, लेकिन उसके पहले जो हमारा कंटिन्यूएशन था latitudes एंड longitudes का, है ना, उसके कुछ वाइटल कंसेप्ट्स हैं, है ना, कुछ कंसेप्ट और हैं वो भी देख लेते हैं। तो पहला आता है ग्रेट सर्कल रूट। देखिए ये शब्द आपने कई एग्जाम्स में देखा होगा, ग्रेट सर्कल रूट क्या होता है नॉर्मली। सबसे पहले तो ग्रेट सर्कल क्या होता है, ठीक, what do you mean by great circle.
तो ग्रेट सर्कल देखिए, हमने आपने बहुत सी किताबों में पढ़ा होगा कि हम इक्वेटर को ग्रेट सर्कल बोलते हैं, ठीक है। बिल्कुल इक्वेटर एक ग्रेट सर्कल है, लेकिन इक्वेटर अकेला ग्रेट सर्कल नहीं है, है ना। बहुत सी किताबों में ये डिस्टॉर्टेड फैक्ट लिखा हुआ है, एक तथ्य ऐसा लिखा हुआ है बहुत सी किताबों में कि केवल इक्वेटर ही एक ग्रेट सर्कल है, बृहद वृत्त इसको बोलते हैं, बृहद वृत्त, ठीक है। तो देखिए एक बात समझिए यहाँ पर कि मैं आपको परिभाषित करता हूं कि ग्रेट सर्कल या बृहद वृत्त किसको बोलते हैं अपन बेसिकली, ठीक। तो ग्रेट सर्कल देखिए नॉर्मली वो सर्कल्स होते हैं अर्थ पर जो अगर दो अपनी रिक्वायरमेंट्स है उसको पूरा कर देते हैं तो वो ग्रेट सर्कल कहलाते हैं। जैसे मैंने कहा कि कोई भी सर्कल अगर पृथ्वी को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है, ठीक, और वो पृथ्वी के सेंटर से होके गुजरता है, समझ में आई बात? तो अर्थ को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है और अर्थ के सेंटर से होकर गुजरता है, तो ऐसे सर्कल को हम बोलते हैं ग्रेट सर्कल। समझ में आई बात? देखिए अब अपन समझने की बात करते हैं, ध्यान रखिएगा दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर रहा है मतलब हेमिस्फीयर्स में डिवाइड कर रहा है अर्थ को, ठीक। कोई भी सर्कल कहीं से भी आप बनाइए, ठीक, तो अगर ऐसा सर्कल पृथ्वी को दो हेमिस्फीयर्स में डिवाइड कर रहा है और पृथ्वी के सेंटर से होकर गुजर रहा है उसका प्लेन, ठीक, तो ध्यान रखिएगा उसे हम ग्रेट सर्कल कहेंगे। तो बिल्कुल देखिए इक्वेटर इस लाइन में आता है, बिल्कुल ये दोनों कंडीशंस जो है इक्वेटर फॉलो करता है, ठीक। आइए देखते हैं आगे। तो देखिए फॉर एग्जांपल अगर मैं इक्वेटर की बात करूं, ठीक, तो इक्वेटर इन दोनों कंडीशंस को पूरा करता है। जीरो डिग्री इक्वेटर होता है, इन दोनों कंडीशंस को पूरा करता है। और क्या होता है, इक्वेटर अर्थ को दो हेमिस्फीयर्स में डिवाइड करता है, एक नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर, और इक्वेटर का जो प्लेन है वो अर्थ के सेंटर से आता है, ठीक। That is why equator is also called as great circle, ठीक। अब देखिए इक्वेटर के अलावा और कोई भी latitude दूसरा, ठीक, ग्रेट सर्कल नहीं कहलाता है, is not a great circle. क्यों? क्योंकि अगर आप एक डिग्री नॉर्थ या एक डिग्री साउथ जाएंगे तो जो भी latitude आप ले रहे हैं वो latitude अर्थ को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड नहीं करेगा और अर्थ के सेंटर से उसका प्लेन नहीं गुजरेगा, ठीक है। तो ध्यान रखना, what do you mean by great circle. तो ग्रेट सर्कल की डेफिनेशन मैंने आपको बताई है, ठीक। तो ये देखिए, तो ये जो कोई भी दूसरा आप latitude लेते हैं तो ये ग्रेट सर्कल नहीं रहेगा, ठीक। दूसरी तरफ अगर अपन longitudes की बात करते हैं, किसकी, longitudes की, तो longitude, सारे longitudes जो हैं वो क्या है, ग्रेट सर्कल्स हैं, क्योंकि वो क्या कर रहे हैं, वो अर्थ को डिवाइड कर रहे हैं टू इक्वल पार्ट्स में और उनका प्लेन अर्थ के सेंटर से होकर जाता है। तो आप कोई सा भी longitude ले लीजिए, चाहे वो प्राइम मेरिडियन हो, और प्राइम मेरिडियन के ईस्ट में और वेस्ट में, ये अपना प्राइम मेरिडियन हो गया, ठीक, तो इसके ईस्ट में और वेस्ट में लगभग एक सौ अस्सी डिग्री ईस्ट और एक सौ अस्सी डिग्री वेस्ट। कहीं भी आप निकल जाए, किसी भी मेरिडियन को उठाएंगे आप, longitude को उठाएंगे और फुल सर्कल अगर बनाएंगे आप, तो फुल सर्कल क्या करेगा, अर्थ को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड डिवाइड करेगा, ठीक है। तो अब कोई प्रश्न पूछता है कि हम अर्थ पर कितने ग्रेट सर्कल बना सकते हैं, तो भैया अनलिमिटेड ग्रेट सर्कल बनाते हैं। तो कितने पैरेलल्स जो हैं या कितने लॉन्ग कितने latitude जो है वो ग्रेट सर्कल हैं, तो केवल एक, कौन सा, इक्वेटर। क्लियर है? तो ध्यान रखिएगा ग्रेट सर्कल कंसेप्ट क्या है, ठीक है। मैं क्यों पढ़ा रहा हूं आपको, क्योंकि कुछ परीक्षाओं में पूछा गया है, है ना, और जीके की चीज है तो भाई आपको पता होना चाहिए, ठीक। तो great circle is a circle on earth which divides the earth into two hemisphere and passes through the centre of the earth. Simple definition इसकी है, ध्यान रखिएगा। इसका यूसेज जो होता है वो नेविगेशन में होता है। प्लेन्स और शिप्स जो नेविगेट करते हैं वो ग्रेट सर्कल रूट के थ्रू ही करते हैं। अपन देखते हैं थोड़ी देर में ग्रेट सर्कल रूट क्या होता है, ठीक है। तो फटाफट देखिए, तो देखिए ग्रेट सर्कल समझ में आ गया अपने को क्या होता है। अब ग्रेट सर्कल रूट क्या होता है देखिए फटाफट। तो देखिए फॉर एग्जाम्पल हमें एक, एक एग्जाम्पल लिया कि हमें भाई इस पॉइंट से लेकर, है ना, और इस पॉइंट तक, है ना, हमें क्या पॉइंट फाइंड करना है, डिस्टेंस फाइंड करना है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ठीक। तो हम क्या करते हैं, देखिए ये जो दो पॉइंट्स हैं, जब भी अपन स्फीयर पर, ठीक, जो अर्थ एक ऑबलेट स्फीयर है, जियोइड हमें पता है, जब भी हम स्फीयर पर कोई भी दो पॉइंट्स लेते हैं, कहीं भी आपने दो पॉइंट्स ले लिए, मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक दो पॉइंट्स लिए, ठीक, और इन दो पॉइंट्स के सहारे हम एक बहुत बड़ी तलवार लेते हैं, ठीक, बहुत बड़ी जो अर्थ से भी बड़ी है, और इन दोनों पॉइंट्स के सहारे उस तलवार को रखते हैं और अर्थ के दो टुकड़े कर देते हैं, लेकिन ये तलवार अर्थ के सेंटर से निकलना चाहिए, ठीक है। तो क्या करते हैं वो, ये जो दो पॉइंट रहेंगे ना, ये दो पॉइंट को अगर आप इन दो पॉइंट के सहारे से अर्थ को काटेंगे तो जाहिर सी बात है आपको एक ग्रेट सर्कल रूट मिलेगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल देखिए, जैसे कि हमें यहाँ से यहाँ तक का एक डिस्टेंस फाइंड करना है, ठीक, तो ये अपना इक्वेटर है यहाँ पर, this is our equator, ठीक, और ये इक्वेटर का रूट है ग्रेट सर्कल, या इक्वेटर का प्लेन है, ठीक, जो कि अर्थ के सेंटर से होकर गुजर रहा है, ठीक है। अब जैसे कि ये दो पॉइंट्स थे हमने देखे थे ना, तो इन दो पॉइंट्स के सहारे से हमने अर्थ को ऐसा काटा है कि हमें ये सेंटर से एक ग्रेट सर्कल मिल जाए, ठीक। तो किन्हीं भी दो पॉइंट्स के बीच में अगर हमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस अर्थ सरफेस पर प्राप्त करनी है तो उन दो पॉइंट्स के सहारे हमें ग्रेट सर्कल ड्रॉ कर लेंगे जो कि अर्थ के सेंटर से निकलेगा। समझ में आई बात? तो देखिए अब ये जो ग्रेट सर्कल रूट रहता है, ये जो रूट है, इन दो पॉइंट्स को अगर हम ग्रेट सर्कल के हिसाब से ड्रॉ करें और उस पर हम चलेंगे तो ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है किसी भी दो पॉइंट्स के विषय में। क्लियर है? देखिए तो ये देखिए ये जो अपने को रूट मिलेगा ग्रेट सर्कल रूट, अगर मैंने इसका इसका इतना हिस्सा काट लिया तो ये जो रूट मिल रहा है हमें ये ग्रेट सर्कल रूट कहलाता है। और ये ग्रेट सर्कल रूट जो होता है इसकी स्पेशलिटी ये है कि ये अर्थ के सरफेस पर कोई भी टू पॉइंट्स जो होते हैं, ठीक, उनके बीच का स्मॉलेस्ट डिस्टेंस होता है, ठीक, स्मॉलेस्ट डिस्टेंस होता है।
क्लियर है? ध्यान रखिए, सिंपल फैक्ट्स हैं। देखिए कंसेप्ट अगर आप समझ जाएंगे तो नो इश्यूज, फैक्ट याद करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक। तो केवल समझते जाइए। तो ग्रेट सर्कल रूट समझ में आया क्या होता है, ठीक है। नहीं आया तो बिल्कुल मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं या मुझे आ, अपने टेलीग्राम लिंक पर बिल्कुल बताएं, लेकिन मेरे ख्याल से आ, आ, आ गया होगा समझ में, क्योंकि इसमें ज़्यादा कुछ स्टफ है नहीं, ठीक है। तो देखिए, planes travels along the shortest route in three dimensional space. This is a route, uh, this route is called geodesic or great circle. While map projections distort these routes, confusing passengers, the great circle path is the shortest path between two far off locations. ठीक है, ध्यान रखिएगा, दो दूर दूर की प्लेसेस में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है। This is why pilots fly polar routes, saving the time and distances. ठीक है, तो देखिए, अब देखिए ये बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, प्रोजेक्शंस की। क्या होता है प्रोजेक्शंस? देखिए ये अर्थ हमारा सरफेस जो है, अर्थ की जो सरफेस है, है ना, जैसे मान लीजिए संतरा ऑरेंज, ठीक, तो ऑरेंज का अपन ने ऊपर का जो छिलका है, कवर है, उसको पूरा निकाल लिया है ना, और उसको एक टेबल पर बिछाकर उस पर आयन कर दिया, प्रेस कर दिया उस पर, ठीक है। तो क्या होगा, जाहिर सी बात है, क्योंकि अर्थ का सरफेस क्या है, राउंडेड है, और उसको प्लेन सरफेस पे निकालना बहुत मुश्किल काम है, ठीक। जिस कारण से क्या होता है कि वो जो संतरे का छिलका है उसका थोड़ा सा पोर्शन क्या हो जाएगा, कट जाएगा या फट जाएगा, मतलब एग्जैक्टली प्लेन करना मुश्किल है। तो कहीं ना कहीं डिस्टॉर्शंस तो होंगे ही होंगे, समझ में आई बात। जैसे कि अपन देखेंगे ये ग्रीनलैंड, ठीक, ग्रीनलैंड बहुत बड़ा दिखता है मैप पर, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, जब अपन एक राउंड अर्थ को, ठीक, एक फ्लैट पेपर पर लेके आते हैं, ठीक है, तो ये इसका रियल रिप्रेजेंटेशन नहीं हो पाता है, ठीक, रियल रिप्रेजेंटेशन नहीं हो पाता है, ठीक है। इसमें देखिए, जब हम इसमें हमको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है कोई एक चीज को, किनमें से, सबसे पहला डायरेक्शन, ठीक, डायरेक्शन के बाद शेप और फिर साइज। ये तीन चीजों को हम एक साथ कंजर्व नहीं कर सकते, समझ में आई बात। जो कि इसलिए ग्लोब जो है वो ज्यादा बेहतर रिप्रेजेंटेशन माना जाता है अर्थ का। क्यों? क्योंकि एग्जैक्टली जो अर्थ है उससे हम अर्थ को रिप्रेजेंट करते हैं ग्लोब से। लेकिन मैप जो है वो सेकेंडरी रिप्रेजेंटेशन और केवल कुछ चीजों को समझने के लिए अपन यूज कर सकते हैं, ठीक है ना। चार्टिंग जो नेविगेशन में होती है, है ना, वो बहुत अलग टाइप की होती है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डिटेल में नहीं जाना चाह रहा हूँ कार्टोग्राफी के, ठीक। उसमें फिर अपन अगर अगर मैं एक चीज आपको समझाने की कोशिश करूंगा तो दस सवाल उत्पन्न होंगे, ठीक है। हालांकि उसमें अपने को डिटेल में इतना इतना ध्यान रखें आप केवल कि जब आप जब भी अपन राउंड अर्थ को एक फ्लैट पेपर पर रिप्रेजेंट करने की कोशिश करते हैं तो ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, जिनमें से हम केवल कोई दो चीजों को कंजर्व कर सकते हैं। या तो आप डायरेक्शन या शेप को कंजर्व कर लीजिए, साइज चला जाएगा आपका, ठीक। या तो आप डायरेक्शन को और साइज को कंजर्व कर लीजिए तो आपका शेप चला जाएगा, ठीक है। और या तो फिर आप डायरेक्शन को छोड़िए, शेप और साइज को कंजर्व कर लीजिए, मतलब शेप साइज में एक तो आपका जाना ही है कोई ना कोई सा, ठीक है। तो समझना, जैसे कि फॉर एग्जांपल सबसे अपन देखते हैं मर्केटर प्रोजेक्शन आता है, क्या आता है, मर्केटर प्रोजेक्शन। तो मर्केटर प्रोजेक्शन पर जब भी हम फ्लैट अर्थ को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है ना, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूं।
ठीक है, देखिए ये प्रोजेक्शन है, ये तो खैर ग्लोब का ही पार्ट है। तो मर्केटर प्रोजेक्शन क्या करता है समझने की कोशिश कीजिए। What Mercator projections do is actually, Mercator projection flat sorry round earth को रिप्रेजेंट करता है फ्लैट पेपर पर, ठीक। और वो जो सेंट्रल पार्ट है, जैसे जैसे आप पोलर साइड में जाएंगे, ठीक है, आपका डिस्टॉर्शन बढ़ता जाएगा किसका, मर्केटर प्रोजेक्शन पर, ठीक। और जो सेंटर वाले पार्ट है, मतलब इक्वेटर के आसपास के पार्ट है, अगर अपन इक्वेटर मान लें अपने मैप पर, तो इक्वेटर के पार्ट पर मर्केटर प्रोजेक्शन ट्राई करता है कि बहुत सारी चीजें कंजर्व रहें, ठीक है। नहीं, नो डी नो मतलब अगर समझ में नहीं आ रहा, नो प्रॉब्लम एट ऑल, आपको मैं केवल समझाना चाह रहा हूँ वो है ग्रेट सर्कल रूट। और ग्रेट सर्कल रूट मेरे ख्याल समझ में आ गया होगा, ग्रेट सर्कल रूट कैसे होता है और किस प्रकार से बनता है, ठीक है। अभी ये प्रोजेक्शन वोजेक्शन छोड़िए आप, है ना, अभी इसमें डिटेल्स में नहीं जा रहे हैं अपन, ठीक। तो इसको अपन देखेंगे स्पेशल क्लास वगैरह में, मैप प्रोजेक्शन पर अगर आप इच्छा रखते हैं तो मैं पढ़ा दूंगा, ठीक है। पर आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है मैप प्रोजेक्शंस एंड ऑल, ठीक है। ऑप्शनल वाले लोगों को पढ़ना पड़ता है, जिसको अपन कार्टोग्राफी कहते हैं, ठीक, तो उनको जरूर पढ़ना पड़ेगा। तो यहाँ पर अपने को ग्रेट सर्कल रूट समझ में आया, ठीक। ग्रेट सर्कल रूट क्या होता है कि भाई दो पॉइंट्स जो होते हैं अर्थ पर लॉन्ग डिस्टेंसेस के, उनके बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होता है। और जब देखिए यहाँ पर अपने को क्या लग रहा है, ये इस प्रकार से ये जो ग्रेट सर्कल रूट है ये अपने को थोड़ा सा थोड़ा सा घुमा हुआ लग रहा है, ऑब्वियस सी बात है, ये मोड़दार लग रहा है, इसको अपन देखेंगे तो इस प्रकार से बनेगा ये घुमा हुआ, ठीक है। लेकिन जब हम इस ग्रेट सर्कल को मैप पर रिप्रेजेंट करते हैं या चार्ट पर रिप्रेजेंट करते हैं तो ये थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा होकर ऐसे अपने को टेढ़ा मेढ़ा होकर मिलता है, समझ में आई बात, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो डिस्टॉर्ट हो जाता है, कंफ्यूज हो जाता है, ठीक। तो मर्केटर प्रोजेक्शन क्या होता है, नेविगेशन के लिए बहुत अच्छा प्रोजेक्शन है, ठीक है, जहां पर जो बहुत सारे जो अपने जो चार्टिंग्स की लाइंस होती है वो स्ट्रेट बनती है, ठीक है। चलिए अपन देखते हैं आगे। फिर एक चीज और आती है यहाँ पर ग्रेट सर्कल के बाद, ग्रेट सर्कल समझ में आ गया होगा, है ना, जितनी भी चीज मैंने बाकी की बोली है, मर्केटर प्रोजेक्शन है ना, और ये आपका शेप साइज और डायरेक्शन कंजर्व करना, ये सब छोड़ो, ठीक, नो इश्यूज। तो आगे इनको अगर अपने को मौका लगा समझेंगे, हालांकि इसकी आवश्यकता नहीं है, ठीक। तो अब देखो एक होता है अब यहाँ पर लेक्सोड्रोम या रम्ब लाइन, ठीक। देखो जिस प्रकार से हमारा latitudes एंड longitudes होते हैं, latitudes एंड longitudes एक दूसरे को आपस में नब्बे डिग्री पर कट करते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो लेक्सोड्रोम या रम्ब लाइंस क्या होती हैं, it is an imaginary line on surface of sphere of earth that cuts all meridians at constant angles but not at right angle. समझ में आई बात? तो कोई भी लाइन अर्थ पे अगर फेंकें बनाएं तो वो अगर जितने भी longitudes हैं उनको एक कांस्टेंट एंगल पे कट कर रही है। देखिए यहाँ पर ये कांस्टेंट एंगल है, ठीक, this is a constant angle, एक कांस्टेंट एंगल पे कट करते जा रही है, तो हम उसे क्या बोलेंगे, उसे बोलेंगे रंब लाइन या लेक्सोड्रोम। ठीक, समझिए बात। इसका सिग्निफिकेंस है, बहुत सिग्निफिकेंस है। जब आप नेविगेशन करते हैं ना, जब प्लेन्स चलते हैं, प्लेन्स के पायलट्स वगैरह जो होते हैं, है ना, और जहाज चलते हैं, शिप्स, उनमें इसका यूसेज है। अपने को केवल क्या डेफिनेशन मालूम होनी चाहिए, नहीं कोई पूछ ले भैया लेक्सोड्रोम रंब लाइन क्या होता है, तो रंब लाइन क्या एक ऐसी इमेजनरी लाइन होती है जो सारे longitudes को एक कांस्टेंट एंगल पे कट करती है। ठीक, एक कांस्टेंट एंगल पे कट करती है, और अगर इसको अपन बनाते आएंगे, लाइन को बनाते आएंगे तो स्पाइरल बन जाएगा एक, ठीक, अर्थ के ऊपर, क्लियर है ना, समझिए बात को। तो meridians of longitude and parallels of latitude, मतलब longitudes and latitudes are special cases of rhumb line where their angle of intersection are respectively zero and ninety degree. समझ में आई बात? तो देखो, अगर अपन बात करें longitudes एंड latitudes की, तो latitudes एंड longitudes जो आपस में एक दूसरे को नाइंटी डिग्री पे कट करते हैं, ठीक, ये स्पेशल केस है रंब लाइन के, लेक्सोड्रोम के ही, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अब देखो इसका यूसेज क्या है, तो फिर मैंने कहा ये नेविगेशन में इसका यूसेज है, ठीक है। नेविगेशन में क्यों यूसेज है रंब लाइन में? देखिए, जब अपन ग्रेट सर्कल रूट की बात करते हैं, ग्रेट सर्कल रूट की बात करते हैं, तो ग्रेट सर्कल रूट को जब हम फॉलो करते हैं अर्थ पर three dimensional state, three dimensional way में, तो ग्रेट सर्कल रूट की एक खामी ये होती है, ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस तो होती है दो पॉइंट्स के बीच में, लेकिन इसकी एक खामी एक होती है कि जब भी कोई नेविगेटर ग्रेट सर्कल रूट का सहारा लेता है तो उसको अपना डायरेक्शन कंटिन्यूअसली एडजस्ट करना पड़ता है, ठीक। जैसे अपन ये ग्रेट सर्कल रूट पर जा रहे हैं तो he has to adjust, जैसे कि ये सीधा जाएगा तो ये इस तरह निकल जाएगा सीधा इस पॉइंट पे, ठीक है, समझ रहा बात को। थोड़ा सा उसको अगर ये क्योंकि कर्व्ड पाथ बनेगा, कर्व्ड पाथ बनेगा एक, तो उसको अपना डायरेक्शन हमेशा एडजस्ट करना पड़ेगा, करते रहना पड़ेगा अगर आपको उसको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फॉलो करनी है तो। साथ ही साथ लेक्सोड्रोम या रंब लाइन ये फायदा देती है अपने को, ये फायदा है कि यहाँ पर आपको कंपास है ना, जो आपका कंपास रहेगा वो स्टेशनरी रहेगा, ठीक, और आपको सीधे सीधे पहुंचना है तो किसी पॉइंट पर, इस पॉइंट से लेकर अगर इस पॉइंट तक पहुंचना है तो आपको किसी भी प्रकार से आपके डायरेक्शन को एडजस्ट नहीं करना है, क्लियर है। तो अगर आप रंब लाइन फॉलो कर रहे हैं तो सीधे सीधे चलते चले जाएं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हालांकि ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस नहीं होता है दो पॉइंट के बीच में बोला मैंने, ठीक। शॉर्टेस्ट डिस्टेंस क्या होता है, ग्रेट सर्कल रूट। तो देखो जितने भी नेविगेटर्स हैं वो दोनों का मिक्स यूज करते हैं, ठीक है। कुछ नेविगेटर्स रंब लाइन यूज करते हैं चलने के लिए, कुछ नेविगेटर्स जो है वो ग्रेट सर्कल रूट फॉलो करते हैं, और कुछ नेविगेटर दोनों का मिक्स फॉलो करते हैं ना, तो नो इशू, उसमें कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो समझिएगा बात को, ठीक, जितना समझाना चाह रहा हूं उतना ही समझिएगा, और जितना आपके समझ में आया है उतना ही समझना है, ठीक है। हमें लेक्सोड्रोम रंब लाइन क्या होता है बस ये मालूम होना चाहिए, और ग्रेट सर्कल रूट क्या होता है बस ये मालूम होना चाहिए। तो मेरे ख्याल से उतना बेसिक कंसेप्ट आपके समझ में आ गया है ना। अब सर आप ये पूछोगे सर नेविगेशन कैसे करते हैं, तो बेटा फिर उसका अलग कोर्स है, ठीक है, मतलब यहाँ पर नहीं है, ठीक है। उसके लिए फिर आपको जो है अगर पायलट बनना है या जहाज़ का आपको ड्राइवर बनना है जहाज़ का नेविगेटर, तो उसके लिए फिर आप बहुत अलग अलग चीज़ें पढ़ना पड़ेंगी। तो यहाँ पर हम केवल किस पे फोकस कर रहे हैं, ओनली उनके कंसेप्चुअल पार्ट क्या है प्लस उनके डेफिनेशन क्या है, ठीक है, क्योंकि परीक्षा में पूछता है सवाल, क्या पूछता है सवाल कि भाई डिफरेंस क्या होता है रंब लाइन में और latitude और longitude में, what is the difference between rhumb line and latitude longitude। तो सीधा सा बात है कि आपको latitudes एंड longitudes की डेफिनेशन पता है। Latitude and longitudes cuts each other at right angles and they are one of the special special case of rhumb line. पर जो रंब लाइन है है ना, ये सारे longitudes को एक कांस्टेंट एंगल पर कट करने वाली एक लाइन है, इमेजिनरी लाइन है दोनों, ठीक है। तो ये अपन देखेंगे। ग्रेट सर्कल सर्कल की बात करते हैं तो ग्रेट सर्कल क्या है, दो पॉइंट्स के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है। भैया आपने मान लीजिए यहां से लेकर और ये दो पॉइंट होगा, इन दोनों पॉइंटों पर आप ये यहां से ट्रेवल करना है आपको, तो यहां पर आपने तलवार रखी बढ़िया, ठीक है, और पूरी अर्थ को काट दिया सेंटर से, तो आपको अर्थ के दो स्फीयर मिल गए और आपको एक ग्रेट सर्कल मिल गया। तो ये ग्रेट सर्कल रूट यहाँ से यहाँ तक ये होता है शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। तो ग्रेट सर्कल रूट पर क्या है, दो पॉइंट के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस होगा, पर यहाँ पर अपने को डायरेक्शन बार बार एडजस्ट करना पड़ेगा, है ना, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक पहुंचने के लिए, ठीक। वहीं रंब लाइन की बात करूं या लेक्सोड्रोम की बात करूं तो रंब लाइन क्या होगा, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस नहीं होता है दो पॉइंट्स के बीच में, है ना, पर यहां पर आपको बार बार डायरेक्शन को एडजस्ट नहीं करना पड़ेगा। आप एक बार स्टीयरिंग जो है जहाज का सेट कर दें और उसके बाद सीधे सीधे पहुंच जाएंगे आप, अगर आप रंब लाइन के हिसाब से आप क्या कर सकते हैं, अपना कोर्स करेक्ट करते हैं तो, ठीक है। चलिए भाई, इतना अपने को समझना है, उससे ज्यादा नहीं समझना है, ठीक। तो यहाँ पर ये अपना ये देखिए मिक्स टॉपिक्स हैं, है ना। ये जो आगे अपन ने पिछले लेक्चर में पढ़ा था latitudes एंड longitudes के कंसेप्ट्स पढ़े थे, है ना, उसी का फर्दर क्या है आगे एक्सटेंशन है, ठीक, उसी के कंसेप्ट्स का एक्सटेंशन है, ठीक है। चलिए तो देखिए बहुत सी क्या होता है, बहुत सी किताबों में पाँच मिनट में आपको latitudes एंड longitudes खत्म कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है भाई। latitudes एंड longitudes जो है वो बहुत ही कंसेप्चुअल टॉपिक है geography का, ठीक है। तो एटलीस्ट उस पर मतलब एक डेढ़ घंटे की क्लास तो बनती है, ठीक, इतना रिजर्व तो करते हैं latitude longitudes, ठीक। तो अब देखिए एक चीज़ है कि भाई कंसेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए, ठीक। फर्दर आगे अब देखिए इलस्ट्रेशंस हैं, ये मैंने बताया आपको बेस्ट इलस्ट्रेशन क्या होता है। और एक और चीज़ याद रखिएगा, this is best illustrated illustrated using the Mercator projections. तो रंब लाइन जो होती है, रंब लाइन को अगर अपन इतना पॉइंट याद रखिए केवल कि जब भी रंब लाइन को, ये देखो ग्लोब पे तो अपन रंब लाइन बनाएंगे तो अपने को ऐसी दिखेगी, है ना भाई, बात समझ में आ रही है। ये जो एंगल है सब जगह आपका कांस्टेंट एंगल बनेगा, ठीक, समझ में आई बात, ठीक है। लेकिन जब इसी को अपन मैप पर प्रोजेक्ट करेंगे इस लाइन को, तो ये लाइन जो है दो पॉइंट्स के बीच में, ए और बी के बीच में एक स्ट्रेट लाइन आएगी, ध्यान रखना। तो ये प्रोजेक्शन क्या है, मर्केटर प्रोजेक्शन, ठीक। प्रोजेक्शन मतलब क्या होता है, राउंडेड अर्थ को जब अपन एक फ्लैट मैप पर प्रोजेक्ट करते हैं उसको बोलते हैं प्रोजेक्शन। और मर्केटर एक भाई साहब थे जिन्होंने बहुत बढ़िया प्रोजेक्शन किया था एक, जिसको बोलते हैं मर्केटर प्रोजेक्शन, और वो नेविगेशन में यूज होता है। तो रंब लाइन की स्पेशलिटी ये है, देखो अगर अपन ग्रेट सर्कल रूट को अगर अपन प्रोजेक्ट करेंगे फ्लैट मैप पर तो ये डिस्टॉर्टेड हो जाएगा। क्या होगा, डिस्टॉर्टेड।
ठीक, डिस्टॉर्टेड मतलब टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा। अब देखो थ्री डायमेंशनल पिक्चर ध्यान रखना है। लेकिन अगर अपन रंब लाइन को मर्केटर प्रोजेक्शन पर प्रोजेक्ट करते हैं तो ये एक स्ट्रेट लाइन आएगा। क्या आएगा? स्ट्रेट लाइन, ठीक। इसलिए क्या होता है, रंब लाइन को मर्केटर प्रोजेक्शन के साथ यूज करते हैं बहुत से नेविगेटर्स आज भी। हालांकि आज तो बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जी पी एस वी पी एस है, अब तो सब कैलकुलेट अपने आप हो जाता है। नेविगेटर्स को कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, उनको केवल बटन दबाना और शानदार कॉफी या चाय पीनी है अपने कैबिन में बैठ के, ठीक। चलो फर्दर, तो ये रंब लाइन है, इसके बारे में पढ़िएगा, ठीक। तो एक्सप्लेन मैं आपको कर चुका हूँ पूरा, ठीक है, और पढ़ लीजिएगा एक बार, लेकिन ज्यादा लिखना नहीं है अपने को। परीक्षा में अपने को इसको फिफ्टी वर्ड्स में हैंडल करना है लगभग लगभग, तो वो आपके सामने लिखे हुए हैं, ठीक है। क्योंकि रंब लाइन आपसे अकेले नहीं पूछेगा, ग्रेट सर्कल रूट आपसे अकेले नहीं पूछेगा। प्रीलिम्स में आ सकता है क्वेश्चन कि भैया अर्थ के सरफेस पर दो पॉइंट्स के बीच में शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो होती है वो कैसे निकालते हैं, तो चार ऑप्शन दे रखा है, रंब लाइन से, latitude से, longitude से और ग्रेट सर्कल रूट से या ग्रेट सर्कल की मदद से। तो आंसर क्या है? ग्रेट सर्कल की मदद से। क्लियर है? चलिए तो फर्दर अपन आगे पहुंचते हैं। अब आते हैं अपन longitude एंड Time पर, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, ठीक, longitude एंड Time. अब देखिए हमें पता है कि अर्थ जो है, है ना, हमारी रोटेट कर रही है अर्थ, ठीक, और रोटेट किस डायरेक्शन में कर रही है, वो है वेस्ट टू ईस्ट। क्या है? वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन में। इसलिए हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, बचपन से देखते आ रहे हैं कि sun rises in the east and sets in the west. बचपन से आपको राइम की तरह रटाया गया है, sun rises in the east and sets in the west. Clear है? चलिए, तो यही कारण है। कारण क्या है? सन हमें ईस्ट से वेस्ट जाता हुआ दिखता है, लेकिन सन तो कहीं नहीं जा रहा, ठीक, सन तो अपनी जगह पे फिक्स है, ठीक है। तो बचपन से हमें गलत पढ़ा रहे हैं, हालांकि ऐसा नहीं है, बच्चों को याद करवाने का तरीका है, गलत वलत नहीं पढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो अर्थ जो है वो वेस्ट टू ईस्ट जो है रोटेट कर रही है ना, और सन अपनी पोजीशन पे फिक्स है। मान लीजिए यहाँ पर सन है, सन अपनी पोजीशन फिक्स है और अर्थ जो है वो वेस्ट टू ईस्ट रोटेट कर रही है, तो ऐसा लगता है हमें कि सन जो है वो ईस्ट टू वेस्ट जा रहा है। क्लियर है? अगर हम अर्थ पर से देख रहे हैं तो sun rises in the east and sets in the west. Clear है? तो देखो इसका मतलब क्या हो गया कि हर longitude, जो लॉन्गिट्यूड्स हैं हमारे अर्थ पर, हर longitude दिन में एक बार जो है वो क्या करेगा, सन को फेस करेगा, जाहिर सी बात है, ठीक। और जो longitude सन को फेस कर रहा है, मान लो ये वाला longitude है, इसको मैंने मान लिया एक्स, और ये सन को फेस कर रहा है इस समय, तो यहां पर क्या बजी, बारह बजी, और वो भी कब की, दोपहर की। क्लियर है? इसको बोलते हैं नून एट, मतलब नून का बारह बजेगा आपका, ठीक है। क्लियर है? तो समझिए बात को। तो सन सॉरी अपना जो अर्थ है वो रोटेट कर रही है वेस्ट टू ईस्ट, ठीक, वेस्ट टू ईस्ट रोटेट कर रही है, जिसके कारण से हमें sun east to west rise और सेट होते हुए दिखाई देता है, ठीक। और हर longitude जो है, प्रत्येक longitude चौबीस आवर्स में, क्योंकि अर्थ क्या है, लगभग लगभग चौबीस घंटे में एक पूरा चक्कर लगा लेती है, तो हमें क्या देखना है कि भाई हर longitude दिन में एक बार, है ना, सन के सामने आएगा, और जिस समय वो सन के सामने आएगा उस समय क्या टाइम हुआ है, ट्वेल्व ओ क्लॉक उस longitude पे। क्लियर है, उस longitude के हिसाब से ट्वेल्व ओ क्लॉक हुआ है, ठीक। तो every meridian one by one faces the sun with the rotation of earth, एक एक करके फेस करते हैं, ठीक। तो meridians which directly faces the sun experiences twelve P M in the noon, जाहिर सी बात है, सिंपल, बहुत सिंपल है, सबको समझ में आता है इतना तो, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं अपन कि भाई ये और मतलब कंसेप्ट आगे कैसे बढ़ता है, ठीक है। तो फर्दर देखिए, अब मैंने कहा फॉर एग्जांपल कि ये जो मैंने एक longitude लिया ये वाला, ठीक, इमेजिन कर लीजिए, ठीक है, बस ये longitude है और ये सन को फेस कर रहा है अभी, क्या कर रहा है, सूर्य की तरफ मुखी है, सूर्य के सामने है ये longitude, ठीक है। तो इस longitude के वेस्ट में और इस longitude के ईस्ट में समय का अंतर रहेगा, ध्यान रखिए, समय का अंतर रहेगा। तो मैंने कहा कि भाई ये सन को फेस कर रहा है, मतलब यहां पर क्या बजा है, दोपहर का बारह बजा है इस समय, ठीक। अब देखो वेस्ट टू ईस्ट मोशन कर रही है अर्थ, कहां से आ रही है, वेस्ट टू ईस्ट, पश्चिम से पूर्व की तरफ घूर्णन हो रहा है पृथ्वी का, जिसके कारण से वेस्ट टू ईस्ट मोशन है अर्थ का। अपन आगे पढ़ेंगे इसको रोटेशन को डिटेल में, लेकिन अभी समझो क्या है। तो देखो ये longitude थोड़ी देर में इस पोजीशन पर पहुंच जाएगा और इस जगह पर यहां पर कोई longitude होगा वो आ जाएगा। मतलब अगर मैं एक डिग्री का अंतर ले लूं यहां से यहां तक का, ठीक, तो इस वाले पॉइंट को मैंने कहा ए और इस वाले पॉइंट को मैंने कहा बी, है ना। थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूं पेन का ताकि आपको क्लियर रहे, ठीक। चलिए, तो अगर मैंने ये वाला पॉइंट लिया, मैंने कहा इसको ए पॉइंट, है ना, और ये वाला पॉइंट लिया, मैंने कहा इसको बी पॉइंट। तो देखिए बी पॉइंट और ए पॉइंट के बीच में जो longitude है उस पर बारह बजा है। ए पॉइंट पर अभी बारह बजना बाकी है क्योंकि वो घूमकर आएगा इस तरफ, और बी पॉइंट पर बारह बज चुका है पहले ही। तो जाहिर सी बात है, समझिए, तो जितनी भी वेस्ट में प्लेसेस होंगी, के वेस्ट में जितनी भी प्लेस होगी, इसके जो जो मेरिडियन फेस कर रहा है सन को, जो भी सूर्य को देख रहा है, जो भी जो अपना देशांतर है, वो देशांतर जो मेरिडियन है उसके लेफ्ट में, यानी कि बिहाइंड, मतलब वेस्ट में जितनी भी प्लेसेस होंगी वहां अभी बारह बजना बाकी है, मतलब वहां टाइम क्या होगा, बिहाइंड होगा, बिहाइंड मतलब पीछे होगा। लेकिन जितने भी जगह ईस्ट में होंगी, पूर्व में जितनी भी जगह होंगी इस देशांतर के, जो सूर्य को फेस कर रहा है, सूर्य को देख रहा है, उसके ईस्ट में जितनी जगह होंगी वहां पहले ही बारह बज चुका होगा, यानी कि यहाँ का समय क्या होगा, अहेड, अहेड मतलब आगे, ठीक। अब देखिए, अब हमें पता है कि हमारी जो पृथ्वी है अर्थ, वो लगभग लगभग तीन सौ साठ डिग्री रोटेट करती है। कितने समय में? चौबीस घंटे में। क्लियर है यहाँ पर? अगर हम और इसको डिवाइड करें तो मैंने कहा कि भैया मतलब कितना एक घंटे में कितना रोटेट करेगी, वन आवर में लगभग लगभग पंद्रह डिग्री, ठीक। डिवाइड कर लीजिए आप C C three sixty twenty four से, अब इतना तो आना चाहिए भैया अपन, है ना। अब समझना बात को आप, क्योंकि यूपीएससी पीएससी की तैयारी कर रहे हो आप लोग, तो डिवीजन विजन में ऐसा नहीं कि बहुत से लोगों को यही समझ में ना आया सर क्या कर दिया ये, एक घंटा पंद्रह डिग्री कहाँ से आ गया, तो ऐसा नहीं। फिर आता है अपन ने फिर से डिवाइड कर लिया, एक घंटा मतलब कितना हो गया साठ मिनट, ठीक, सिक्सटी मिनट्स। तो सिक्सटी मिनट में पंद्रह डिग्री अर्थ ट्रेवल कर रही है, ठीक। तो जाहिर सी बात है, मैंने कहा कि एक डिग्री कितने मिनट में करेगी, तो वो बराबर क्या हो गया सिक्सटी डिवाइड बाय फिफ्टीन, साठ बटे पंद्रह, तो कितना हो गया चार मिनट। तो एक डिग्री अर्थ जो है एक डिग्री घूमने में चार मिनट लेती है पृथ्वी, ये बात ध्यान रखिएगा। बहुत सी किताबों में ये जो तीर का निशान लगाया है मैंने यहाँ पर, इस तीर के निशान की बजाय इक्वल टू लगा हुआ है, जो कि गलत है, है ना। तो एक डिग्री बराबर चार मिनट नहीं होता है, ये रॉन्ग कंसेप्ट है, है ना। या फिर केवल दर्शाने का तरीका है कि पृथ्वी एक डिग्री जो है वो चार मिनट में घूम जाती है। Earth rotates one degree in approximately four minutes. Clear है, चार मिनट में घूम जाती है। तो ध्यान रखिएगा, बहुत से लोग आपको कहते मिलेंगे कि भाई एक डिग्री में चार मिनट होते हैं, नहीं, बिल्कुल नहीं। एक डिग्री में तो साठ मिनट ही होते हैं, वन डिग्री में क्या होते हैं साठ मिनट्स, ठीक, ध्यान रखिएगा। पर एक डिग्री जो अर्थ है वो घूम जाती है चार मिनट में। तो अगर देखिए, अगर मैं फॉर एग्जांपल फिर से एग्जांपल लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आते हैं, देखिए, तो ये मैंने पॉइंट लिया एक, है ना, ये ए पॉइंट है अब और ये बी पॉइंट है, ठीक। तो ये दोनों एक एक डिग्री के अंतराल पर है, है ना, और यहाँ पर बारह बजा है दोपहर का। तो भैया यहाँ क्या बजेगा, ए पर, ए पर बजेगा आपका बारह, सॉरी बारह बजा हुआ है तो बारह बज के चार मिनट हो गए यहाँ पर, क्योंकि समय आगे है, ठीक। और बी पॉइंट पर देखो यहाँ पर पी एम रहेगा, है ना, पोस्ट मेरिडियन, ध्यान रखिएगा। और बी पॉइंट पर क्या समय होगा इस समय, ग्यारह बज के छप्पन मिनट, बिल्कुल सही पहचाना आपने, ग्यारह बज के छप्पन मिनट, लेकिन यहाँ पर ए एम हो जाएगा। समझना बात को, क्लियर है कि नहीं? तो इस फॉर्मूले के हिसाब से चार चार मिनट का जो फॉर्मूला है, एक डिग्री चार मिनट, एक डिग्री चार मिनट, है ना। अगर हमें ये ज्ञात है, हमें ये पता है कि जो मानक देशांतर है या जो स्टैंडर्ड मेरिडियन है, प्राइम मेरिडियन है, अगर वहां पर टाइम क्या हुआ है, है ना, वहां पर टाइम क्या है, समय क्या है, तो हम पृथ्वी पर किसी भी बिंदु पर समय को ज्ञात कर सकते हैं। उसके लिए हमें केवल कैलकुलेशन करना पड़ेगा और कुछ नहीं। क्लियर है? We can calculate time on any place on earth if we knows the time on the prime meridian और if we knows the time on any longitude. अगर हमें किसी भी longitude पर टाइम पता है ठीक। तो हम पृथ्वी पर किसी भी जगह समय का निर्धारण कर सकते हैं, समय ज्ञात कर सकते हैं। तो देखते हैं आइए कैसे, कुछ एग्जाम्पल्स के साथ फटाफट देखिए, ठीक है। तो <clears throat> चलिए, तो ये जो मैंने समझाया आपको वो थोड़ी पारिभाषिक भाषा में भी लिखा हुआ है, ठीक है। परीक्षा में कैसे लिखना है आपको, तो all the places on earth falls east of prime meridian will be ahead of G M T. G M T मतलब ग्रीनविच मीन टाइम, ठीक। ग्रीनविच पे समय हुआ है, ग्रीनविच मतलब जीरो डिग्री longitude. तो जीरो डिग्री longitude को अगर अपन ये मान लेते हैं कि जीरो डिग्री longitude को, तो इसके आगे इतने जितने भी जगह हैं और पीछे इतनी भी जगह हैं, वहां पर अलग अलग समय रहेगा, ठीक है ना। आगे अहेड रहेगा इस तरफ ईस्ट में, ठीक है, और वेस्ट में क्या रहेगा, बिहाइंड रहेगा, ठीक है। And all the places on the west of prime meridian will be behind of G M T, ठीक है। अब हमें बताया कि earth rotates three sixty degree in twenty four hours, तो पंद्रह degree in one hour and one degree in four minutes. तो zero degree meridian is also called noon meridian. तो जाहिर सी बात है जीरो डिग्री, भाई नून मेरिडियन कब कहेंगे इसको, जब इस पर बेसिकली सन जब चमकेगा डायरेक्टली ओवरहेड, ठीक है। तो दोपहर में बारह बजे जीरो डिग्री अगर सामने है तो नून मेरिडियन कहलाएगा। तो जनरली हम क्या करते हैं, जीरो डिग्री के हिसाब से सब कुछ निकालते हैं, इसलिए हम इसको नून मेरिडियन भी कहते हैं, है ना। पर ये ठीक है उचित नहीं है कहना, क्योंकि हर मेरिडियन एक ना एक बार सामने आता है इसके सन के। फिर आता है एक सौ अस्सी डिग्री मेरिडियन, है ना, इसको अपन बोलते हैं मिडनाइट मेरिडियन, समझने के लिए केवल, क्योंकि देखो ये जीरो डिग्री के जस्ट पीछे भी तो एक लाइन है, समझ रहे हो बात को कि नहीं, क्योंकि पृथ्वी क्या है, गोल है, भूगोल, तो इसके पीछे की तरफ जो लाइन है, तो यहां पर जब प्राइम मेरिडियन पर बारह बजा है एग्जैक्टली पी एम, तो आप जब इधर से घूमकर जाओगे पीछे की तरफ, ठीक इस पॉइंट पर, और यहां से भी घूम के जाओगे पीछे की तरफ इस पॉइंट पर, तब भी आपको यहाँ पर क्या है बारह घंटे का डिस्टेंस देखने को मिलेगा, है ना। क्योंकि ये देखो ये हो गया आपका एक सौ अस्सी डिग्री और एक डिग्री चार मिनट में घूमती है, तो अगर पृथ्वी एक डिग्री चार मिनट में घूमती है तो एक सौ अस्सी डिग्री कितने मिनट में घूमेगी, समझना बात को, तो ये एक सौ अस्सी डिग्री हो गया ना। तो इस समय जब यहाँ पर बारह बजा है दोपहर का, तो इस पीछे वाले मेरिडियन पर क्या बजेगा, यहाँ पर भी बारह बजेगा, लेकिन रात का। क्लियर है? अपन इसको समझते हैं आगे कुछ एग्जांपल्स के हिसाब से, ठीक। चलिए फटाफट देखिए, तो पोस्ट मेरिडियन, एंटी मेरिडियन, भैया ये अपने पी एम ए एम, ठीक। तो जीरो डिग्री मेरिडियन क्या होता है, नून मेरिडियन कहते हैं उसको। एक सौ अस्सी डिग्री कहीं से भी चले जाओ आप, ईस्ट से चाहे वेस्ट से, उसको मिडनाइट मेरिडियन कहते हैं। और fifteen degree meridian is called hour circle, ठीक है। तो अपन इसको देखेंगे घंटा व्रत <laughs> देखेंगे इसको क्या होता है, थोड़ी देर में रुकिए, फिफ्टीन डिग्री बताऊंगा क्या होता है, ठीक है। क्योंकि आर सर्कल इसलिए बोलते हैं क्योंकि फिफ्टीन डिग्रीज जो है वो वन आवर, ठीक। तो अगर आप जीरो डिग्री से पंद्रह डिग्री इस तरफ ले लोगे, पंद्रह डिग्री इस तरफ ले लोगे, तो यहाँ पर जो पॉइंट रहेगा, यहाँ पर जो पॉइंट रहेगा जीरो डिग्री से एक घंटे के अंतराल पर रहेंगे दोनों, ठीक। तो यहाँ पर अगर बारह बजा है तो यहाँ पर एक बज रहा है क्योंकि ये समय आगे है, और यहाँ पर ग्यारह बज रहा है, ठीक। और इस बिंदु से फिर से एक एक घंटे का अंतराल लेंगे तो फिर वो उस प्रकार से आपका समय आगे और पीछे जाते जाएगा कि आप भाई जो मानक देशांतर है या अपना प्राइम मेरिडियन है उससे आप ईस्ट में जा रहे हैं कि वेस्ट में जा रहे हैं, ठीक है। फर्दर अब देखिए, तो if we know the real time on prime meridian और ऑन एनी मेरिडियन, है ना, प्राइम मेरिडियन और ऑन एनी मेरिडियन और ऑन एनी मेरिडियन, किसी भी मेरिडियन मेरिडियन पर आपको टाइम पता है, so then we can calculate time on any longitude around the globe. हम कहीं पर भी निकाल सकते हैं समय। तो फटाफट देखो कैसे अपन समय निकालते हैं। तो कुछ एग्जांपल्स हैं आपके सामने, ठीक है ना, कैलकुलेट करना है। तो क्वेश्चन ये है कि what will be the time on one seventy three degree east longitude if it is exactly twelve P M on prime meridian. समझ मेरी बात, twelve P M on prime meridian. तो एक सौ तिहत्तर डिग्री पूर्व देशांतर पर क्या समय होगा यदि जो मानक देशांतर है उस पर बारह बजा है। तो फटाफट देखते हैं, इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो भैया ये हमारा जो प्राइम मेरिडियन है, है ना, अपन ने एक जनरल क्या बना लिया, एक प्राइम मेरिडियन बना लिया, ठीक, समझने के लिए बना रहा हूँ, है ना। हालांकि जब आपको प्रैक्टिस हो जाएगी तब आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक। ये इसके वेस्ट में हो गई चीज़ें और ये इसके ईस्ट में हो गई चीज़ें, क्लियर है। तो ईस्ट में हमें कहाँ तक जाना है, ईस्ट में हमें जाना है वन, देखो इसके ईस्ट में एंड पॉइंट कहाँ पर है, ये लगभग लगभग one eighty degree east, one eighty degree east वाली लाइन है, ठीक। और इसके अगर वेस्ट में अपन जाते हैं तो यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर भी वन एट्टी डिग्री वेस्ट वाली लाइन है, ठीक, वन एट्टी डिग्री वेस्ट वाली लाइन है। अब ये वन एट्टी डिग्री वेस्ट और वन एट्टी डिग्री ईस्ट ये दोनों एक ही लाइन है, ध्यान रखना, क्योंकि अर्थ क्या है, गोल है, ठीक। इस प्रकार से अपन देखते हैं। तो अपन ने अर्थ को क्या है, फ्लैट रिप्रेजेंट कर दिया है, ठीक है। मैंने पूरा ईस्ट और वेस्ट दोनों एक तरफ कर दिया है, ठीक। तो यहाँ पर समय क्या है, अहेड है, आगे है, और यहाँ पर बिहाइंड है, ठीक। तो हमें पता है हमारे एग्जाम्पल के हिसाब से कि जीरो डिग्री पर क्या बजा है, बारह बजा है दोपहर का पी एम, ठीक। तो देखो हमें कहाँ तक जाना है, लगभग लगभग वन सेवेंटी थ्री डिग्री पर जाना है। कहाँ पर जाना है, one seventy three degree east, one seventy three degree east तक पहुंचना है, क्लियर है। तो देखो जाहिर सी बात है, अगर अपन एक एक डिग्री ट्रेवल करते आएंगे और इस समय को आगे बढ़ाते जाएंगे, ठीक है, तो अपना काम हो जाएगा। बिल्कुल देखते हैं। तो हमें पता है कि अर्थ जो है एक डिग्री ट्रेवल करती है चार मिनट में, ठीक। तो जाहिर सी बात है वन सेवेंटी थ्री डिग्री travel करेगी कितने मिनट में, ठीक, तो वो हो जाएगा one seventy three into four six ninety two, ठीक है, ध्यान रखिएगा, एक बार और कैलकुलेट करिएगा, ठीक।
चलिए six ninety two minutes, six ninety two minutes, ठीक। तो अर्थ जो है वो वन सेवेंटी थ्री डिग्री मतलब जो ट्रेवल करेगी, ठीक है, जीरो डिग्री पर समय हो रहा है इतना बारह पी एम, ठीक। तो इसी समय इसी समय जब जीरो डिग्री पर बारह पी एम बजा है तो वन सेवेंटी थ्री डिग्री पर कितना बजा होगा। तो हमें ट्रेवल करना है बेसिकली। हमने अर्थ को क्या है, रोटेशन थोड़ी देर के लिए बंद कर दिया, अर्थ का घूर्णन आप बंद कर दें पृथ्वी का, और फिर सोचें कि हमें अब यहाँ से कितना है, यहाँ पर भागते हुए जाना है और यहाँ पर टाइम देखना है, कहाँ पर, वन सेवेंटी थ्री डिग्री east पर, पूर्व देशांतर पर। तो यहाँ पर समय क्या हो जाएगा भैया, है ना, वन सेवेंटी थ्री डिग्री पूर्व, मतलब अर्थ जो है चार डिग्री के हिसाब से, चार, चार मिनट के हिसाब से रोटेट करती है, एक डिग्री चार मिनट में, तो एक सौ तिहत्तर डिग्री छः सौ बानवे मिनट में आ गया। तो छः सौ बानवे मिनट जो है सिक्स नाइन्टी टू मिनट्स, इनको मैं आवर्स में चेंज कर लूंगा, आवर्स में, है ना। अब ये थोड़ी कला के माहिर होना पड़ेगा आपको कि भैया मिनट्स को अपन आवर्स में कैसे चेंज करते हैं। तो देखो आप क्या करते हो, डायरेक्टली आप क्या करोगे, इसको डिवाइड कर दोगे सिक्सटी से, समझ में आई बात, और आपका आंसर आएगा पॉइंट फाइव या पॉइंट टू, इस प्रकार से आपका रिमाइंडर बचेगा। तो उस कंडीशन में ध्यान रखना, जब अपन घड़ी के मामले में बात करते हैं या रेडियंस के मामले में बात करते हैं तो पॉइंट फाइव बराबर होता है तीस मिनट, ठीक है ना, और इस प्रकार से पॉइंट टू फाइव बराबर होता है पंद्रह मिनट, ठीक, पॉइंट पॉइंट सेवन फाइव बराबर होता है पॉइंट टू फाइव हो गया पंद्रह मिनट, पॉइंट सेवन फाइव बराबर होगा फोर्टी फाइव मिनट्स, ठीक है। तो आखिरी में जो पॉइंट के बाद जो आपकी वैल्यू बचती है उसको भी आपको मिनट्स में चेंज करना पड़ेगा, क्लियर है ना। तो समझना बात को। तो इसको मैंने देखो सिंपल क्या करा करो आप भाई, हमें पता है इसको अगर मुझे आवर्स में कन्वर्ट करना है तो साठ मिनट का एक घंटा होता है, तो यहाँ पर छह सौ हमें साफ साफ दिख रहे हैं, तो हमने उसको कन्वर्ट कर दिया दस घंटे में, दस आवर्स और नाइन्टी टू मिनट्स बचे अब, ठीक। फिर से इसमें से अपन ने एक घंटा और निकाल लिया तो ग्यारह आवर्स हो गए, और यहाँ पर साठ चले गए, मतलब कितने बचे, बत्तीस मिनट, ग्यारह आवर और थर्टी टू मिनट्स। क्लियर है, कोई डाउट है यहाँ पर? Eleven hours and thirty two minutes, ठीक। तो देखो ये जो समय आया हमारे पास ग्यारह घंटे और बत्तीस मिनट, ठीक है, सिक्स नाइन्टी टू के हिसाब से ग्यारह घंटे और बत्तीस मिनट आया। अब ये जो समय हो रहा है यहाँ पर, यहाँ ग्यारह घंटे ग्यारह बज के बत्तीस मिनट नहीं हो रहा है, जीरो डिग्री पर जो समय होगा, ठीक है ना, उस समय से एक सौ तिहत्तर डिग्री ईस्ट इतना आगे है। सिंपल सी बात है, ग्यारह घंटे और बत्तीस मिनट, तो आपको पहुंच जाना है सीधे सीधे, ठीक है। तो बारह बजे से आप चालू करोगे घड़ी में देखना, है ना, और ग्यारह घंटे बत्तीस मिनट आगे करना है, जाहिर सी बात है, क्योंकि आगे रहेगा भाई, यहाँ पर पी एम है तो ये समय आगे रहेगा, ध्यान रखिएगा। तो ग्यारह घंटे बत्तीस मिनट आप चलते जाइए, बारह बजे से फिर एक बजाया आपने, दो बजाया, तीन बजाया, चार बजाया, पाँच बजाया, छः बजाया, ऐसे कितने बजा दिए, ग्यारह बजा दिए और बत्तीस मिनट। तो यहाँ पर समय कितना हुआ, ग्यारह बत्तीस पी एम, ठीक। आधा घंटा और लेट होते तो यहाँ पर ए एम लग जाता, क्योंकि वो एक सौ अस्सी पर पहुंच जाता, ठीक। समझ में आई बात की नहीं? तो ध्यान रखिएगा। तो ये कैलकुलेशन है, जिस जिसको समझ में आया है, ठीक है, Very good. जो समझ में नहीं आया है दोबारा देखें इसको। और भी मैं आपको सवाल सॉल्व करवाऊँ, ये तो बहुत सिंपल सवाल था, केवल हमें याद रखना है कि पृथ्वी एक डिग्री चलती है, चार मिनट में घूमती है, और जो मानक देशांतर है अपना, या जो भी अपन जीरो डिग्री ले रहे हैं, स्टैंडर्ड मेरिडियन ले रहे हैं, उसके ईस्ट में हमेशा टाइम आगे रहेगा और वेस्ट में हमेशा टाइम पीछे रहेगा। क्लियर है? एक और सवाल सॉल्व करते हैं ताकि अपना कंफ्यूजन दूर हो, ठीक, जिन लोगों को कंफ्यूज है। देखो तो what will be the time at one forty one degrees west longitude. अब क्या आ गया, वेस्ट आ गया, ठीक, one forty one degrees west longitude if it is exactly twelve A M on prime meridian. अब ये देखो ए एम की बात कर रहा है, मतलब प्राइम मेरिडियन पर रात का बारह बजा है, समझिए बात को, ठीक। तो चलिए इसको देख लेते हैं। तो हमें निकालना है, ये अपना प्राइम मेरिडियन हो गया जीरो डिग्री, ठीक। अब हमें वेस्ट में निकालना है, तो अपन ने one forty one degrees west ले लिया ये, ठीक है। इस पर हमें समय निकालना है और यहाँ पर कितना बज रहा है, बारह ए एम हो रहा है, ठीक, क्लियर है। तो हमें पता है, जाहिर सी बात है, सिंपल, एक डिग्री चार मिनट में घूमती है तो एक सौ इकतालीस डिग्री कितने मिनट में घूमेगी अर्थ, बस कैलकुलेट कर लो जल्दी से। इसको अपन ने चार से डिवाइड मल्टीप्लाई कर लिया, ठीक, पाँच सौ चौसठ मिनट हो गए, ठीक है। अब देखो पाँच सौ चौंसठ, अब इस पाँच सौ चौंसठ मिनट्स को मुझे आवर्स में कन्वर्ट करना है, ठीक। तो आप देखो साठ साठ करके निकालते जाओ सबसे पहले तो, ठीक। तो जाहिर सी बात है इसमें से आप पाँच सौ देख रहे हो, ठीक, कितने घंटे आप निकाल सकते हो सीधे सीधे पहले तो ये बताओ। जैसे दस घंटे अगर अपन होते तो छह सौ अगर होते ये छह सौ मिनट्स तो ये सीधे टेन आवर्स हो जाते हैं, ठीक, पूरे। लेकिन यहाँ पर छह सौ नहीं है, पाँच सौ चौंसठ है, तो नौ घंटे अपन निकाल सकते हैं यहाँ पर। तो नौ घंटे में कितने हो जाएंगे, इसमें से आप एक घंटा कम कर दो, तो बात समझ में आ रही है कि नहीं? तो छह सौ में से अगर आपने साठ कम कर दिए तो कितना हो गया, पाँच सौ चालीस। तो पाँच सौ चालीस मिनट्स का कितना हो गया, नौ घंटे। तो पाँच सौ चालीस मिनट आप यहाँ से निकाल सकते हो बिल्कुल। तो यहाँ से पाँच सौ चालीस मैंने निकाल लिए और उसको लिख दिया मैंने नौ घंटे, नाइन आवर्स। अब ये बचे कितने, बचे चौबीस मिनट बचे बाकी, चौबीस मिनट्स। क्लियर है कि नहीं भैया? तो नौ घंटे और चौबीस मिनट ये आपका आ, वो समय समय अभी ये नहीं आया, मतलब ये नौ घंटे चौबीस मिनट, मतलब एक सौ इकतालीस डिग्री जो पश्चिम में है, वेस्ट में है, वो हमारे प्राइम मेरिडियन से नौ घंटे चौबीस मिनट पीछे होगा, ये बात ध्यान रखिएगा। तो अब यहाँ पर जो भी समय होगा, है ना, अपन तो अभी सिंपल क्वेश्चन ले रहे हैं, बारह बारह बजा रहे हैं केवल, कहाँ पर, जीरो डिग्री पर। अभी तो दो बज के छब्बीस मिनट अगर जीरो डिग्री पर होगा उस वाले सवाल भी देखना आपको। हालांकि ज़्यादा सवाल करने की आवश्यकता नहीं, केवल कंसेप्ट क्लियर करने के लिए मैं सवाल करवा रहा हूँ आपको, डायरेक्ट सवाल नहीं आएगा। और बहुत सारे एग्जाम्स में पूछे गए हैं डायरेक्ट सवाल इस प्रकार के, भैया जीरो डिग्री पर ये समय है तो इस डिग्री पर कितना होगा, ठीक है, चार ऑप्शन दे रखे हैं नीचे, ठीक, बहुत सारे एग्जाम में पूछे गए।
तो देखो हमें अभी तक कैलकुलेशन में मालूम चला कि ये जो एक सौ इकतालीस डिग्री वेस्ट है, इस एक सौ इकतालीस डिग्री वेस्ट पर क्या होगा, नौ घंटे चौबीस मिनट, और चूंकि ये वेस्ट में है तो समय पीछे होगा, तो बारह ए एम से अपने को पीछे जाना है कितने, नौ घंटे और चौबीस मिनट। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल ध्यान दीजिएगा कि किस प्रकार से पीछे जाना है, ठीक है। तो देखो अपन एक एक घंटा करके पीछे चलते हैं, तो बारह से एक घंटा आप आए, ये यहाँ पर एक घंटा हो गया, कितने बज गए आपके, ग्यारह। अब देखो बारह ए एम क्या आप पीछे जाओगे तो क्या घड़ी में बजेगा, ए एम से पीछे जा रहे हो तो इसके पीछे यहाँ पर अभी ग्यारह पी एम हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि रात का बारह है, समझना। तो यहाँ पर पी एम पी एम है इस वाले रीजन में, और यहाँ पर ए एम ए एम आगे वाले में, क्लियर है ना, अहेड। ठीक, इस तरफ जाओगे आप एक घंटा तो वहां पर एक ए एम हो जाएगा रात का, इस तरफ अगर जाओगे तो, क्लियर है ना, समझना बात को। और वेस्ट में आप जाओगे तो वो पी एम चालू हो जाएगा दोबारा, क्योंकि आप टाइम पीछे आ रहे हो। तो अपन ने एक घंटा पीछे कर दिया, फिर दो घंटा पीछे कर दिया, ठीक, फिर तीन घंटा पीछे कर दिया, तो यहाँ पर ग्यारह बजा, फिर दस बजा, फिर नौ बजा, फिर आठ बजा, फिर सात बजेगा, फिर छः बजेगा, फिर पाँच बजेगा, फिर चार बजेगा, फिर तीन बजेगा। अब देखो कितने अपने को नौ घंटे पीछे जाना है, तो अपन ने एक घंटा पीछे आ गया, ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो नौ घंटे पीछे आ गए अपन। तो हमें क्या बच गया हमारी घड़ी में, नौ घंटे पीछे आ गए अभी तक, और हमें चौबीस मिनट और पीछे जाना है, अभी ध्यान रखना है ना, नौ घंटे पीछे आ गए हैं और चौबीस मिनट और पीछे जाना है, समझिए बात को। तो यहाँ पर जो समय हुआ है वो कितना हुआ है, दो बजकर चौबीस मिनट और पीछे गए आप, चौबीस मिनट पीछे गए, तो बताइए कितना समय बचेगा यहाँ पर। भाई साठ मिनट है, साठ में से आप चौबीस को माइनस कर दो, समझ में आई बात की नहीं? तो साठ में से आपके चौबीस गए तो छत्तीस मिनट बचे आपके, कितने बचे, छत्तीस मिनट। तो दो बज के छत्तीस मिनट का समय यहाँ पर हो रहा है। और ए एम होगा कि पी एम, तो ये भैया पी एम होगा। यहाँ पर दोपहर का बजा है दो बज के छत्तीस मिनट, क्योंकि आपने इसको पीछे कर दिया है। क्लियर है, कोई डाउट है यहाँ पर? तो पीछे जब भी आप जाते हैं समय में तो ध्यान रखिएगा, बहुत सारे लोग गलती करते हैं कि वो चौबीस मिनट को काउंट कैसे करते हैं, ठीक है। चौबीस मिनट को माइनस करना है, क्लियर है ना। जैसे आप यहाँ पर एक एक घंटा माइनस करते जा रहे हैं तो तीन तो यहाँ तक बच गया, अब तीन में से चौबीस मिनट और माइनस कर दिए इस पॉइंट तक पहुंचने के लिए, तो यहाँ पर चौबीस मिनट माइनस करा तो दो दो बज के छत्तीस मिनट हो गया। क्लियर है, ध्यान रखिएगा, ठीक। मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं होना चाहिए, है ना। अब ऐसे तमाम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस जब अपन क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तब अपन करेंगे। यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल के लिए आपको ये क्वेश्चन समझाया है, ठीक है। अब ये वाला क्वेश्चन आप घर से करिएगा और इसका आंसर आप मुझे बिल्कुल मैसेज करिएगा, क्लियर है। You should I mean Do this at home. और बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं ना, वो भी आप देखिएगा जरा क्या है, ठीक। कभी कभी क्या होगा कि भाई अपन ये longitude दे रहे हैं, अपन बेसिकली अभी तक जीरो डिग्री को अपन स्टैंडर्ड मानकर क्या चीजें निकाल रहे हैं, है ना। कुछ क्वेश्चंस में ऐसा भी आएगा कि आपको एक, अब वो देखो क्वेश्चन किस प्रकार से हो सकता है। और अगर अपन बात करें तो मैंने कहा कि भैया, मैंने कहा कि आप मान लीजिए कि अस्सी डिग्री अस्सी डिग्री ईस्ट पर समय हुआ है क्या, दो बज के चालीस मिनट, ठीक, पी एम का, ठीक। तो अब इसमें अस्सी डिग्री वेस्ट में क्या समय हुआ होगा, अस्सी डिग्री वेस्ट में क्या समय हुआ होगा, ठीक। पीछे जाएंगे अपन तो समय हमेशा पीछे की ओर जाएगा। तो हम क्या करेंगे, देखो अस्सी डिग्री ईस्ट और अस्सी डिग्री वेस्ट, तो इन दोनों को प्लस कर लो, मतलब एक सौ साठ डिग्री का डिफरेंस है बीच में, ध्यान रखना एक सौ साठ डिग्री का डिफरेंस है, क्योंकि यहाँ से आप पीछे आओगे तो पहले जीरो डिग्री आएगा, ठीक, फिर जीरो डिग्री से फिर पीछे आओगे अस्सी डिग्री। क्लियर है कि नहीं, ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज नहीं होना है। तो यदि हमें अस्सी डिग्री ईस्ट पर पता है समय, तो इसके इसकी सहायता से हम जीरो डिग्री पर समय निकाल लेंगे और फिर जीरो डिग्री की सहायता से अस्सी डिग्री वेस्ट पर निकाल लेंगे, ठीक है। और अगर बहुत से बुद्धिजीवी हमारे बीच हैं, वो अगर डायरेक्ट करना चाहें इसको तो वो भी कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। वो डिपेंड करता है प्रैक्टिस पर। अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी हुई है तो आप इसको ईजिली कर सकते हैं, अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी नहीं है, कंफ्यूजन हो रहा है, तो स्टेप बाय स्टेप करें, है ना, पूरा एक साथ करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमारे बीच बहुत से मतलब स्टूडेंट हैं जिनका मैथमेटिक्स काफ़ी वीक है, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है आपको यूपीएससी और पीएससी निकालने के लिए मैथमेटिक्स बहुत स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, बस ये है कि बेसिक जो मैथमेटिक्स है आपको आना चाहिए यार, इतना तो है ना। रेडियस क्या होता है, डिग्रीज क्या होता है, ये सब तो पता होना चाहिए, ठीक। तो यहाँ पर हमने कैलकुलेट करने का प्रयास किया है इन सारी चीज़ों को। तो हल्का सा रिकैप करवा दूँ आज का लेक्चर आपको, जिसमें अपन ने देखा है कि हमने लेक्सोड्रोम और रम्बलाइन और ग्रेट सर्कल रूट के बारे में समझा क्या होता है, और बहुत बेसिक कंसेप्ट अपन ने देखे हैं, ठीक है। और इसमें डिटेल में आपने को नहीं जाना है। तो ग्रेट सर्कल रूट क्या होता है, साथ ही साथ आपका रम्ब लाइन क्या होता है, ठीक, इसको हम लेक्सोड्रोम भी कहते हैं, वो क्या होता है। साथ ही साथ फिर आगे अपन ने देखा है कि भाई किस प्रकार से हम longitude के सहारे से टाइम कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, क्योंकि अर्थ जो है वेस्ट टू ईस्ट घूम रही है, है ना। एक डिग्री चार मिनट में अर्थ घूमती है, पूर्व में इतनी जगह है पृथ्वी पर, जीरो डिग्री के पूर्व में, अगर जीरो डिग्री मान लीजिए सूर्य को फेस कर रहा है, सूर्य के सामने है, तो जितने भी पूर्व में जगह होंगी वो सारी अहेड होंगी, आगे होंगी समय में, और पश्चिम में इतनी जगह होंगी वो पीछे होंगी। क्लियर है? तो चलिए, तो ये सारी चीजें आप देखिएगा और कुछ क्वेश्चंस अपने मन से निकाल कर कैलकुलेट करिएगा, ठीक, समझ में आई बात। अब देखिए, अब एक और वाइटल कंसेप्ट मैं आपको बता रहा हूं कि जब देखिए नॉर्मली ये जो हम पूरा टाइम वाइम कैलकुलेट कर रहे हैं, जितनी भी चीजें कैलकुलेट कर रहे हैं, ये सारी चीजें काहे की हैं, किस संदर्भ में है, ये रिलेटिव है, ऑब्वियस सी बात है, है ना, सापेक्षिक है एक दूसरे के। अब यहाँ पर जब हम मान लो पोल्स पर पहुंच गए, कहाँ पहुंच गए, ध्रुवों पर, तो ध्रुवों पर आपकी घड़ी में क्या समय होगा, सीधी सी बात तो ये है। तो देखो भाई जीरो, क्योंकि ध्रुवों पर जीरो डिग्री भी आ रहा है, क्लियर है, ध्रुवों पर साठ डिग्री भी आ रहा है, ठीक, ध्रुवों पर चालीस डिग्री भी आ रहा है, बीस डिग्री भी आ रहा है। तो सर अगर हम ध्रुव पर खड़े हैं तो हम घड़ी में टाइम क्या लेंगे? तो भैया ध्रुवों की अगर बात करें तो ध्रुवों पर समय की गति का कोई अर्थ नहीं होता है। समझ में आई बात? तो समय की गति का अर्थ कहाँ तक होता है? जहां तक मनुष्य रहता है। जाहिर सी बात है मनुष्य जो है वो लगभग साठ डिग्री उत्तर साठ डिग्री दक्षिण, इन दोनों के बीच वाले पोर्शन में रहता है। और ध्रुवों पर चूंकि सारे longitudes मिलते हैं एक साथ, ठीक, तो यहाँ पर समय का कोई अर्थ नहीं रह जाता है। या तो आप घड़ी में, आप दुनिया में जो समय हो रहा है वो दुनिया में हर जगह का समय आप घड़ी में बता सकते हैं आप, या फिर जीरो समय। तो यहाँ पर जो पोल्स जो होते हैं वो क्या होते हैं? टाइमलेस और डायरेक्शनलेस, है ना, ध्यान रखिएगा, poles are timeless and directionless. क्योंकि देखो पोल्स एक यूनिक मतलब चीज है हमारे धरती पर। तो no movement of poles in front of sun, क्योंकि सन के सामने से जीरो डिग्री जा रहा है, लेकिन जीरो डिग्री जब मूव करेगा तो ये पूरा longitude तो मूव करेगा, पर पोल जो है वो सन के सामने से मूव नहीं करेगा। समझ में बात? तो the movement of poles in relation to sun is due to revolution of earth. जो पृथ्वी का जो परिक्रमण होता है अपन देखेंगे, तो पृथ्वी परिक्रमा करती है सन के अराउंड, रेवोल्यूशन करती है, रिवॉल्व करती है सन के अराउंड, उस कारण से क्या होता है, छह महीने में एक बार, सिक्स मंथ में एक बार सनराइज होता है, ठीक, और एक बार सनसेट होता है। समझ में आया बात? छह महीने दिन और छह महीने रात होती है कहाँ पर? पोल्स पर। तो जाहिर सी बात है हम दिन के हिसाब से भी समय की गणना नहीं कर सकते यहाँ पर, ठीक है। तो at north pole twenty four time zones collide. Poles पर क्या होते हैं, पूरे चौबीस के चौबीस जो समय क्षेत्र हैं वो एक साथ आके मिलते हैं एक बिंदु पर, एक पॉइंट पर, है ना, रेंडरिंग देम मीनिंगलेस, कोई मतलब नहीं होता उनका, ठीक है। तो it's simultaneously all of the earth's time zones and none of them, या तो आप सारे टाइम मान लो या कुछ भी मत मानो। तो there are no boundaries of any kind in here, also there is no land and no people. The sun rises and sets just once per year, once मतलब छह महीने में एक बार होता है, ठीक है। So time of day is irrelevant as well. तो पोल्स पर क्या होता है, टाइम और डायरेक्शन दोनों क्या है, इररेलेवेंट है। तो poles are regarded as timeless and directionless, ध्यान रखिएगा, ठीक। यूपीएससी ने इसी पर बेस्ड एक क्वेश्चन पूछा है, और वो क्वेश्चन क्या था, ध्यान सुनिए, कि मान लीजिए अगर आप कहां पर खड़े हैं, उत्तरी ध्रुव पर खड़े हैं, नॉर्थ पोल पर, उत्तरी ध्रुव पर आप या ध्रुव पर जहां भी आप खड़े हैं, तो ना ही आपको समय से मतलब है, ना ही आपको डायरेक्शन से मतलब है, ध्यान रखिएगा, क्लियर है ना, ना ही आपको समय से मतलब है, ना ही डायरेक्शन से मतलब है, क्लियर। तो फटाफट देखिए, तो यूपीएससी ने क्या पूछा था कि अगर आप उत्तरी ध्रुव पर खड़े हैं और आपको इंडिया जाना है, कहाँ पे जाना है? इंडिया, ये रहा इंडिया, तो आप किस डायरेक्शन में जाएंगे? तो अपन ने डायरेक्शन खींच दी भैया, है ना, बहुत बुद्धिमान लोग थे उस समय, तो उन्होंने क्या डायरेक्शन खींच दिए और उन्होंने कहा कि आप नॉर्थ वेस्ट जाएंगे। कहाँ जाएंगे? नॉर्थ वेस्ट, ठीक है, क्योंकि ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये वेस्ट हो गया, ये ईस्ट हो गया डायरेक्शंस में, ठीक। तो आपको किस डायरेक्शन में है? नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में। ये आपका नॉर्थ वेस्ट हो गया, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, सॉरी नॉर्थ ईस्ट में जाएंगे आप। ये आपका साउथ वेस्ट हो गया, ये आपका साउथ ईस्ट हो गया, ये आपका नॉर्थ ईस्ट हो गया, ठीक। किस डायरेक्शन में आपको जाना पड़ेगा? तो भैया मैं आपको बताऊं, डायरेक्शन लेस होते हैं पोल्स, पोल्स के ऊपर डायरेक्शन का कोई यूसेज नहीं होता है, इसलिए अगर आप उत्तर ध्रुव पर खड़े हैं तो आप कहीं पर भी जाना है दुनिया में, आप दक्षिण दिशा में ही जाएंगे, ध्यान रखिएगा। तो मेरी बात, you always move towards south, clear है? कोई डाउट है इसमें? You will always move towards south, ठीक। और यहाँ पर टाइम की कोई वैल्यू नहीं है, तो अगर यूपीएससी घुमाकर कुछ इस प्रकार सवाल पूछ ले या पीएससी घुमाकर कुछ इस प्रकार सवाल पूछ ले कि अगर आप ध्रुव पे खड़े हैं, है ना, और क्रिसमस है या आपकी घड़ी में टाइम कितना हो रहा है, तो इन सब चीज़ों का कोई वैल्यू नहीं है। क्लियर है? तो ध्यान रखिएगा, poles are regarded as timeless and directionless, ठीक। कोई डाउट है यहाँ पर? ठीक। तो <clears throat> आगे बढ़ते हैं अब लेक्चर्स में। ये जो मैंने आपको पॉइंट दिए हैं सारे आपको याद करने हैं भैया, है ना, और कैलकुलेशंस में और भी करवाऊंगा आगे। आज चूंकि आप क्लास में कितने कैलकुलेशंस करें, जब अपन क्वेश्चंस के प्रैक्टिस करेंगे तो और कैलकुलेशंस भी करेंगे, ठीक। अब देखिए नेक्स्ट चीज जो हमारे पास आती है अब वो है लोकल टाइम। सबसे पहले अब देखो टाइम अपन देखेंगे, तीन प्रकार के टाइम देखेंगे अपन। एक होता है लोकल टाइम, एक होता है अपना Greenwich mean time G M T, और तीसरा होता है आपका स्टैंडर्ड टाइम, ठीक। तो इन तीनों टाइम्स को देखेंगे, इन तीनों में डिफरेंस क्या होता है वो भी देखेंगे, ठीक है। तो फटाफट देखो लोकल टाइम क्या होता है। तो लोकल टाइम किसी भी longitude पर यदि आप खड़े हैं, if you are standing on that particular exact longitude, तो उस longitude के हिसाब से यदि आप अपनी घड़ी को एडजस्ट कर लेते हैं, है ना, तो वो आपका लोकल टाइम हो गया, ठीक। जैसे कि मान लीजिए आप अभी एक ही शहर में हैं, है ना, दिल्ली में हैं, दिल्ली में आप एक दूसरे एरिया में रह रहे हैं, एक दोस्त आपका दूसरे एरिया में रह रहा है और आप तीसरे एरिया में रह रहे हैं, ठीक है। तो यदि आप तीनों लोग, तीनों दोस्त अपनी अपनी घड़ी अपने अपने longitude के हिसाब से एडजस्ट कर लोगे, तीनों घड़ी में डिफरेंट समय होगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा कि भाई एक डिग्री का डिफरेंस है, ठीक है। तो यदि एक बीच वाला फ्रेंड है, इसकी घड़ी में बारह बज रहा है पी एम दोपहर का, और ये एक डिग्री दूर रह रहा है, पूर्व ये ईस्ट में है और ये एक डिग्री वेस्ट में है, तो जाहिर सी बात है इसकी घड़ी में क्या होगा, ग्यारह छप्पन होगा और इसकी घड़ी में बारह बज के चार मिनट होगा, ठीक। अब इन तीनों ने मूड बनाया, अपन मिलते हैं, और तीनों ने कहा कि भाई हम क्या है, एक काम करते हैं, अपन एक बजे मिलते हैं। तो जाहिर सी बात है कोई जल्दी आ जाएगा और कोई जल्दी आ जाएगा, ये लेट हो जाएगा और ये टाइम पर पहुंचेगा, ठीक है। क्लियर है ना, समझना बात को। तो लोकल टाइम क्या होता है, जब भी हम अर्थ पर अपने खुद के longitude के हिसाब से अपनी घड़ी को एडजस्ट कर लेते हैं तो उसको हम बोलते हैं local time. If one adjust his clock exactly with afternoon sun, the time shows by his clock is local time. Every place with different longitude will experience different local time, but but places with same longitude will have same local time. तो देखो इस longitude पे जितने लोग सेम तरीके से रह रहे हैं अर्थ के ऊपर, ठीक, वो सेम longitude पर रहने वाले लोग जो हैं वो सेम क्या करेंगे, टाइम को एक्सपीरियंस करेंगे, सेम टाइम एक्सपीरियंस करेंगे, पर डिफरेंट डिफरेंट longitude पर डिफरेंट डिफरेंट टाइम एक्सपीरियंस करेंगे। क्लियर है? चलिए बहुत अच्छा। <clears throat> तो आ, मेरे ख्याल से आज पर्याप्त समय हो गया है अपने को इस क्लास का, ठीक है। तो देखो ये क्लास अभी पूरी नहीं हुई है, फर्दर इसको अपन फोर्थ लेक्चर में कंप्लीट करेंगे, है ना, तो ध्यान रखिएगा। तो ये थर्ड लेक्चर के इतने कंसेप्ट्स हैं, इवन सेकंड लेक्चर के इतने कंसेप्ट हैं, वो सारे कंसेप्ट के साथ आप अगला क्लास अटेंड करें तो बेहतर रहेगा, ठीक। तो जाहिर सी बात है ये पूरी क्लास आपकी बाकी है अभी, ठीक है। तो आज हम यही समाप्ति करते हैं, है ना। नेक्स्ट लेक्चर में अपन बहुत सारी चीज़ें देखने वाले हैं, ठीक। नेक्स्ट लेक्चर में अपन बहुत सारी चीज़ें देखने वाले हैं, ठीक है। तो <clears throat> just भाई एक ज़रूरी सूचना और मैं आपसे शेयर कर दूं, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि यदि आप कोई कोर्स सब्सक्राइब करते हैं, है ना, तो आप यदि मेरा कोर्स सॉरी मेरा कोड अगर आप अप्लाई करेंगे, जो कि क्या है अनुराग टू सेवन, तो आपको डिस्काउंट मिलेगा इंस्टेंटली टेन परसेंट का, ठीक है। इसके अलावा ये हमारा लिंक है, ठीक, आपका और मेरा कम्युनिकेशन का लिंक रहेगा, ठीक। यहाँ पर आप बिल्कुल कम्युनिकेट कर सकते हैं मुझसे, ठीक। और यहाँ पर जो भी कंटेंट मैं पढ़ा रहा हूँ, है ना, जैसे कि आज मैंने जो पढ़ाया उसकी मैं जो स्लाइड्स हैं या जो अपन इसको पी डी एफ में आपको प्रोवाइड करवाऊंगा, है ना, इस ग्रुप पर, तो कृपया इसको ग्रुप को ज्वाइन करें, सॉरी अपना टेलीग्राम ग्रुप को, ठीक है। साथ ही साथ अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो भैया लाइक मार दो, सब्सक्राइब मार दो और घंटी बजा दो, ठीक। चलिए आज के लिए बहुत है, thank you very much.